Hello everyone, welcome to the Study Concept. Madhya Pradesh police की जेल प्रहरी और आरक्षक की जैसे अभी वैकेंसीज निकली हैं और जेल प्रहरी की अभी हाल ही में नवंबर में इसके एग्जाम होने वाले हैं। साथ ही साथ में आरक्षक की अभी नोटिफिकेशन आ चुका है PEB Madhya Pradesh द्वारा और कुल 4000 से भी अधिक वैकेंसीज अभी ओपन होने वाली हैं और जिसके की फॉर्म फिलिंग अभी दिसंबर से होने वाले हैं। तो इन सभी के लिए मैं एमसीक्यू सीरीज लेके आया हूं, जो कि इन सभी एग्जाम्स में जो मध्य प्रदेश पुलिस के जनरल नॉलेज सामान्य ज्ञान के ऊपर जो 20 क्वेश्चन आते हैं उसके ऊपर ये पूरी एमसीक्यू सीरीज है। तो आप इस वीडियो को लगातार देखें और लगातार मैं ये वीडियो ला रहा हूँ, इसका ये चौथा पार्ट है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चंस पिछले एग्जाम्स में पूछे गए हैं। PEB द्वारा कंडक्ट जो आरक्षक के और पुलिस जेल प्रहरी के जो एग्जाम्स हुए हैं उन सभी में ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। 2016 में जो आरक्षक का पेपर हुआ था और जेल प्रहरी के जो पेपर हो रहे हैं उन सभी में से आ, मैंने ये क्वेश्चन सीरीज बनाई है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें और लगातार ये सीरीज चल रही है। इससे पहले भी मैं आ, वीडियो के ये तीन पार्ट ला चुका हूं, तो उनको भी आप प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। और जो भी विद्यार्थी लगातार मेरे चैनल के साथ में Study Concept के साथ में बने हुए हैं वो Study Concept चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि जितने भी मैं नए वीडियोस अपलोड करूंगा, चाहे वो मध्य प्रदेश से जुड़े हुए सामान्य ज्ञान के ऊपर हों या फिर अन्य सब्जेक्ट, अन्य फैक्ट्स के ऊपर हों, अन्य नॉलेज के ऊपर हों, उन सभी वीडियोज़ को आप लगातार देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करता हूँ जेल प्रहरी और आरक्षक जो है कांस्टेबल है उसके एग्जाम्स पर ये एमसीक्यू सीरीज। तो वीडियो को अगर पसंद आए आपको तो आप लाइक और शेयर करना ना भूलें। पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, कौन भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है? भारत का राष्ट्रपति है उसको शपथ कौन दिलाता है? ये ऑप्शन है आपके सामने, निर्वाचन राष्ट्रपति, भा, भारत का प्रधानमंत्री, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा इसकी शपथ होती है, या फिर लोकसभा का अध्यक्ष। तो भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो इसका जो आंसर है वो है आंसर थर्ड, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। This is the correct answer. Supreme court का मुख्य न्यायाधीश ही राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है। और राष्ट्रपति की जो निर्वाचन होता है वो आर्टिकल 52 से लेके आर्टिकल जो संविधान में दिए गए हैं आर्टिकल 52 से लेके आर्टिकल 78 के अंतर्गत जो बताया गया है उसमें संघ की कार्यपालिका के बारे में बताया गया है। किसके बारे में? संघ की कार्यप्रणाली और संघ की कार्यपालिका के बारे में इसमें वर्णन है। और उसके अंतर्गत इसमें राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल तथा महान्यायवादी यानी कि जो मुख्य न्यायाधीश होता है, ठीक है ना, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, उसके बारे में इसमें पूरा का पूरा वर्णन शामिल है। तो उसके अकॉर्डिंगली ही राष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाता है। कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल 52 से लेके आर्टिकल 78 के अंतर्गत ये निर्वाचन होता है।
अगला क्वेश्चन है सेकंड क्वेश्चन, तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? तानसेन, तानसेन का जो मकबरा है वो कहाँ पर स्थित है ये बताना है। इसमें जो ऑप्शन है आपके सामने उसमें जो सही आंसर है वो है Gwalior. Gwalior is the correct answer, ठीक है ना। अन्य जो ऑप्शन है वो गलत हैं और इसका जो सही उत्तर है वो है Gwalior. Gwalior is the current correct answer. और ग्वालियर में ही तानसेन का मकबरा जहाँ पर है वहीं पे मोहम्मद गौस, मोहम्मद गौस का भी मकबरा है। मोहम्मद गौस का मकबरा भी वहीं पर स्थित है, यहाँ पे कि तानसेन का मकबरा है। और तानसेन जो संगीत, संगीतज्ञ थे, जो कि मुगल साम्राज्य, मुगल जो साम्राज्य है उसमें जो अकबर थे, तो अकबर के दरबार में, ठीक है ना, नवरत्नों में से एक थे ये, जो नवरत्न थे उसमें से एक थे तानसेन। तो all these are important part. अगला क्वेश्चन है तीसरा क्वेश्चन, शाहजी भोसले के पुत्र कौन थे? ये ऑप्शन है आपके सामने, बाजीराव, बालाजी विश्वनाथ, शिवाजी या फिर राजा मानसिंह। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है ये आपको बताना है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है शिवाजी। शिवाजी जो छत्रपति शिवाजी हैं वो शाहजी भोसले के पुत्र थे। तो शाह शिवाजी the correct answer. और ये 1630 से लेके 1680 तक, 1680 तक आ, के समय में शिवाजी का जो शासन रहा। और शिवाजी ये इन्होंने 1674 में, ठीक है ना, 1674 में मराठा साम्राज्य की नींव रखी थी। मराठा जो साम्राज्य है, ठीक है ना, उसकी नींव रखी थी। और रायगढ़ में, ठीक है ना, रायगढ़ में इनका राज्य अभिषेक हुआ था, वो भी हुआ था 1674 में, 1674 में इनका राज्य अभिषेक बना हुआ था। और तभी से ये छत्रपति बने थे। क्या बने थे ये? इनको छत्रपति की उपाधि, उपाधि मिली थी, छत्रपति। तो तब से ये छत्रपति शिवाजी कहलाए। तो करेक्ट आंसर क्या है? शिवाजी। शाहजी भोसले के पुत्र कौन थे? शिवाजी, जिनका नाम था, जिनका पूरा नाम था छत्रपति शिवाजी। और इसी कार्य, इसी समय में मुगल शासन में औरंगजेब के साथ में इनका बहुत ही गहरा संघर्ष हुआ और उसी काल में ये 1680 में इनका देहांत हो गया था। और this is the all important fact. अगला है फोर्थ क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने चंदना बीमा योजना मजदूर वर्गों के लिए एक बीमा योजना शुरू की है? इसका नाम है चंदना बीमा योजना। ये ऑप्शन है आपके सामने, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या तेलंगाना। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की सरकार ने ये योजना शुरू की है जिसका नाम है चंदना, चंदना बीमा योजना, जो कि मजदूर वर्ग के लिए है। और ये एक बीमा योजना है जिसमें कि वहाँ के जो आम मजदूर हैं उनके लिए इससे बीमा किया जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की सरकार ने ये शुरू की है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो ये ऑप्शन है आपके सामने, एनी बेसेंट, सिस्टर निवेदिता, सरोजिनी नायडू या कैप्टन लक्ष्मी। तो इसका जो सही उत्तर है वो है एनी बेसेंट। एनी बेसेंट जो थी वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष रही, ठीक है ना। और इन्होंने ही होम रूल लीग, ठीक है ना, कौन सी, होम रूल लीग की स्थापना की थी और ये हुई थी 1906 में। 1906 में ये होम रूल लीग की स्थापना हुई थी और इसी समय में मुस्लिम लीग की भी स्थापना की गई थी और ये एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक के साथ में मिलके की थी। और ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो अध्यक्ष बनी थी ये कब बनी थी? 1917 में, 1917 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष ये चुनी गई थी। अगला क्वेश्चन है सिक्स्थ क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के पश्चिम में किस राज्य की सीमा लगी हुई है? मध्य प्रदेश का जो पश्चिमी क्षेत्र है वहाँ पे कौन से राज्य की सीमा लगी है ये आपको बताना है। ये ऑप्शन के सामने गुजरात, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश या महाराष्ट्र। तो इसमें से कौन सा आंसर सही है ये बताना है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है गुजरात। मध्य प्रदेश के पश्चिम में अगर ये ऑप्शन है आपके सामने तो इन ऑप्शन में अगर देखा जाए तो मध्य प्रदेश के पश्चिम में है गुजरात। तो ये Gujarat is the correct answer. Gujarat जो है वो मध्य प्रदेश के पश्चिम में है और गुजरात की सीमा मध्य प्रदेश के पश्चिम में लगी हुई है। इसी तरीके से अगर छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र के बारे में देखा जाए तो छत्तीसगढ़ की सीमा जो लगी है ये दक्षिण पूर्व, ठीक है ना। इसको अगर देखा जाए, अगर ये जो इस तरीके से अगर इसको बनाया जाए, ठीक है ना, ऐसे करके, तो ये मध्य प्रदेश है। तो मध्य प्रदेश के इस क्षेत्र में ये पड़ता है गुजरात, गुजरात है और ये है पश्चिमी क्षेत्र, ठीक है ना, इसको वेस्ट जोन बोल सकते हैं। और ये है नॉर्थ, नॉर्थ, नॉर्थ जोन है, ये ईस्ट जोन है और ये है साउथ जोन, ठीक है ना। तो इसके वेस्ट जोन में गुजरात पड़ता है और इसके ईस्ट और साउथ, ईस्ट और साउथ के एरिया में यहाँ पर ये, तो ये है छत्तीसगढ़, ठीक है ना, इसको शॉर्ट में लिख सकते हैं सीजी। और उत्तर प्रदेश देखा जाए तो नॉर्थ में, क्योंकि इसका नाम उत्तर प्रदेश है तो उत्तरी क्षेत्र में ही है ये उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को यहाँ से लेके यहाँ तक का जो एरिया पड़ता है ये उत्तर प्रदेश का पड़ता है, यहाँ तक, सॉरी, ठीक है ना, ये है यूपी। और इस तरीके से यहाँ पर यह है महाराष्ट्र, ठीक है ना, यानी कि दक्षिण में जो है वो महाराष्ट्र की सीमा लगती है। तो इसका जो सही आंसर मैंने आपको बता दिया, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है गुजरात।
अगला क्वेश्चन है सेवंथ क्वेश्चन, गांधी जी ने अभय साधक नाम किसको प्राप्त हुआ? गांधी जी से ये जो नाम है अभय साधक किसको प्राप्त हुआ? ये ऑप्शन है आपके सामने, बाबा आमटे, जी के गोखले, मोरारजी देसाई या फिर डी के कार्वे। तो इसका जो सही उत्तर है वो है पहला number, first, Baba Amte is the correct answer. Baba Amte को ही अभय साधक का नाम गांधी जी से प्राप्त हुआ और ये उस समय प्राप्त हुआ जब बाबा आमटे ने एक अंग्रेजी सैनिक के द्वारा किसी स्त्री पर बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहे थे, उस समय ये अकेले ही थे और अकेले ही उस सैनिक से सीधे जाके भिड़ गए थे और उससे उनसे उससे भिड़कर ये अकेले ही लड़ पड़े थे। तो उस समय गांधी जी ने इस बाबा आमटे जी को जो नाम दिया था वो अभय साधक नाम दिया था। ये इसका पीछे हिस्ट्री है। और बाबा आमटे जी का जो जन्म हुआ था ये हुआ था छब्बीस दिसंबर, छब्बीस दिसंबर 1914, ठीक है ना, 1914 को कहाँ पर? हिरणा घाट, ठीक है ना, हिरणा घाट पर, ठीक है ना, एक आ, के पास में इसका इनका जन्म हुआ था बाबा आमटे जी का। तो this is the background of Baba Amte. अगला क्वेश्चन है आठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे 1976 में भारत सरकार द्वारा सरकारी क्षेत्र में ई गवर्नेंस के साधन प्रदान करने के लिए स्थापित किया गया था? तो ये ऑप्शन है आपके सामने, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं प्रौद्योगिकी विभाग, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र, सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय या फिर electronics corporation of India limited. तो इसका कौन सा आंसर सही है ये बताना है अपने को। तो इसका जो सही उत्तर है वो है राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र। Second number is the correct answer, this is the correct answer, ठीक है ना। तो इसको आप इस तरीके से याद कर सकते हैं। 1976 में भारत सरकार द्वारा सरकारी क्षेत्र में ई गवर्नेंस साधन प्रदान करने के लिए इनको स्थापित किया गया था। किसको? राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र। This is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, नवा क्वेश्चन है, ईएमआई का पूर्ण रूप यानी कि इसका फुल फॉर्म बताना है इसमें, और इसका मतलब जो होता है वो है उधार लेने वाले के द्वारा ऋणदाता को दी गई निश्चित राशि है, ठीक है ना, जिसका भुगतान एक निर्धारित तिथि पर प्रत्येक माह होता है, यानी कि हर माह पर इसका भुगतान किया जाता है, उसको ईएमआई कहते हैं। मगर इसका फुल फॉर्म इसमें पूछा गया है। तो इसका ये ऑप्शन है आपके सामने, मासिक किस्त बोलते हैं या फिर एक समान समान मासिक किस्त, बराबर प्रबोधक किस्त या फिर समान प्रबोधक किस्त। तो इसका जो ऑप्शन में कौन सा आंसर सही है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है मासिक किस्त, ठीक है ना, मासिक किस्त इज द करेक्ट आंसर. अगर इसको इंग्लिश में देखा जाए तो इसका इंग्लिश में जो फुल फॉर्म है वो है इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, ठीक है ना, इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, ठीक है ना। तो ये इसका फुल फॉर्म है, इक्विटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, मतलब E for equated, M for monthly और I for instalment. Equated monthly instalment is the full form of EMI और हिंदी में इसको मासिक किस्त बोलते हैं। तो this is the correct answer. ये सारे जो पेपर एग्जाम क्वेश्चन पूछे बता रहा हूं मैं आपको, ये पिछले कांस्टेबल के जो 2016 का पेपर हुआ था उसकी एक शिफ्ट का पेपर मैंने पूरा लिया है, तो उसी की टोटल 20 क्वेश्चंस हैं और ऑल these are questions ये आ चुके हैं, ठीक है ना। तो इसी तरीके के क्वेश्चन फॉर्मेट आने वाले टाइम में क्वेश्चन पेपर में बन सकता है। तो सभी क्वेश्चंस आप लगातार आखिरी तक देखें और वीडियो पसंद आए तो आप लाइक और शेयर करें। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है 10वां क्वेश्चन, सक्रिय रूप से अठारह सौ सत्तावन में के विद्रोह में भाग लेने वाली जनजाति के आ, के लोगों का नाम क्या है? मतलब कौन सी जनजाति के लोगों ने अठारह सौ सत्तावन में सबसे अधिक सक्रियता दिखाई थी? ये ऑप्शन है आपके सामने, भील, गोंड, कोरकू या फिर बेगा। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या है? तो इसका सही उत्तर है Bhil. Bhil is the correct answer, ठीक है ना। Madhya Pradesh में अगर सबसे अधिक सक्रियता में जनजाति, किस जनजाति के लोगों ने हिस्सा लिया था तो वो है भील जनजाति के लोगों ने। तो this is the correct answer, Bhil. और सबसे अधिक अगर परसेंटेज में और सबसे अधिक जनसंख्या में अगर देखा जाए तो कौन सी जनजाति की मात्रा भारत में पाई जाती है, तो अगर पूरे भारतवर्ष में इसका कैलकुलेशन देखा जाए तो वो है भील, ठीक है ना। भील ही ऐसी जनजाति है जो पूरी भारतवर्ष में सबसे अधिक मात्रा में, ठीक है ना, ट्राइबल जो एसटी है, एसटी में देखा जाए तो सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है। और अगर Madhya Pradesh में देखा जाए तो Madhya Pradesh में जो ट्राइबल वो है जाति है, ट्राइबल का, कास्ट है, वो है गोंड, ठीक है ना। गोंड जो है वो सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत के महान्यायवादी कौन है? तो ये 2016 के क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये उसी समय का क्वेश्चन है। तो इसमें से जो ऑप्शंस हैं वो ऑप्शंस में आपको रंजीत कुमार दिख रहा है, एपी शाह, मुकुल रोहतगी और एम नागेश्वर दिख रहे हैं, ठीक है ना। तो जितने भी इसमें बताए गए हैं इसमें से, तो इसमें से कोई आंसर अभी इसका सही नहीं है। अभी जो करंट में जो जो महान्यायवादी जिसको कि बोलते हैं अटॉर्नी जनरल, ठीक है ना, भारत का जो अटॉर्नी जनरल है वो अभी इस समय जो है वो है के के वेणुगोपाल, के के, ठीक है ना, वेणु गोपाल जी जो हैं, ठीक है ना, वो हैं भारत के अटॉर्नी जनरल। और इनकी जो पदस्थापना हुई थी ये 30 जून 30 जून 2017 में ये पदस्थ हुए हैं, ठीक है ना, के के वेणुगोपाल। और अभी तक लगातार ये के के वेणुगोपाल ही हैं जो कि अटॉर्नी जनरल हैं, ठीक है ना। और अभी इसका जो इस क्वेश्चन का अगर आंसर देखा जाए 2016 से लेके, ठीक है ना, तो क्योंकि ये 2017 तक रहे थे, कौन, ये है इसका आंसर मुकुल रोहतगी। और इनका जो कार्यकाल था ये था 12 जून 2014 से लेकर, ठीक है ना, 30 जून 2017 तक रहा, ठीक है ना। तो इसमें जो आंसर देखा जाए तो मुकुल रोहतगी होगा, लेकिन अभी करंटली अगर देखा जाए तो के के वेणुगोपाल जी हैं जो कि महान्यायवादी है। तो इसका आंसर अगर करंट में देखा जाए तो के के वेणुगोपाल है। और इस क्वेश्चंस में अगर 2016 के समय का जो ऑप्शन था वो सही था मुकुल रोहतगी, जो कि 2014 में थे और 2017 में ये पद से हट गए थे। अगला क्वेश्चन है बारहवां क्वेश्चन, लोकसभा की अधिकतम शक्ति भारत के संविधान द्वारा परिकल्पित है जो कि है कितनी, मतलब लोकसभा में टोटल कितनी सीटें हैं, ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। 530, 550, 552 या फिर 540। तो इसका जो आंसर है वो है पाँच सौ बावन। This is the correct answer, ठीक है ना। टोटल जो लोकसभा की सीट है वो पाँच सौ बावन है और इसमें 540 जो सीट्स होती हैं उस पर इलेक्शन होता है, ठीक है ना, जो संग जो कि लोकतांत्रिक तरीके से इलेक्शन किया जाता है और इलेक्शन कमीशन ये इलेक्शन कंडक्ट कराता है और बाकी की 12 जो सीटें हैं ये सरकार के द्वारा ही भरी जाती हैं। इस तरीके से टोटल जो सीटें हैं वो पाँच सौ बावन सीटें हैं। अगला क्वेश्चन है थर्टीन क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय पशु पशु कौन है, ठीक है ना। ये ऑप्शन है आपके सामने, बाघ, शेर, हाथी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या है, इसका सही उत्तर है बाघ, ठीक है ना। बाघ यानी कि टाइगर, जो टाइगर है वो भारत का नेशनल, ठीक है ना, राष्ट्रीय पशु है, ठीक है। और इसी तरीके से अगर देखा जाए तो भारत के जो राष्ट्रीय पक्षी कौन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है, वो है मोर, ठीक है ना, ये राष्ट्रीय पक्षी है। और भारत का जो राष्ट्रीय पुष्प है, अगर पुष्प के बारे में देखा जाए तो पुष्प कौन सा है, वो है कमल, ठीक है। और आम, जो राष्ट्रीय आम, राष्ट्रीय फल कौन सा है, वो है आम, ये राष्ट्रीय फल है आम। इसी तरीके से राष्ट्रगीत वंदे मातरम है, इस पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, इस पर कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है। राष्ट्रीय गीत कौन सा है, वंदे मातरम, वंदे मातरम, ठीक है ना। और राष्ट्रीय वृक्ष, जो राष्ट्रीय वृक्ष है वो क्या है, वो है बरगद। बरगद जो है वो राष्ट्रीय वृक्ष है। और राष्ट्रीय गान कौन सा है, वो है जनगण मन। जनगण मन को राष्ट्रीय गान, ठीक है ना, राष्ट्रीय गान कौन सा है, जन गण मन, ये राष्ट्रीय गान है। तो all these are important points जो कि मैंने आपको बताया, इसको आपको ऐसे याद करना है।
अगला क्वेश्चन है फोर्टीन क्वेश्चन, कौन संघ लोक सेवा के, के सदस्य की नियुक्ति करता है? जो संघ लोक सेवा आयोग होता है उसकी नियुक्ति, जो सदस्य है उनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, यूपीएससी का अध्यक्ष या फिर सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। तो इसका जो सही उत्तर है वो है राष्ट्रपति। This is the correct answer. राष्ट्रपति ही द्वारा संघ लोक सेवा आयोग के जो सदस्य होते हैं उनकी नियुक्ति की जाती है। अगला क्वेश्चन है, सीबीएसई ने उन योग्य छात्रों को मंच प्रदान करने के लिए उड़ान योजना शुरू की है जो क्षेत्र में उच्च शिक्षा प्राप्त करने की कामना करते हैं। ठीक है ना, कौन कौन है वो, उसका ऑप्शन इसमें से कौन सा सही होगा? इंजीनियरिंग, चिकित्सा, कानून या फिर वित्त। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसका जो सही उत्तर है वह है इंजीनियरिंग। उड़ान जो योजना शुरू की गई है वो सीबीएसई के जो योग्य छात्र हैं जो कि इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, तो this is the correct answer. जो इंजीनियरिंग करना चाहते हैं उनके लिए योजना शुरू की है और इसमें जो सीबीएसई ने ये ये वाला मंच इनको प्रदान किया है। अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन्थ, भारत में सबसे पहली मस्जिद कहाँ बनी थी? दिल्ली में, अलीगढ़ में, इलाहाबाद में या फिर कंदू गलतुर में? ठीक है ना, कंदू गलतुर में। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो है डी, चौथा number is the correct answer, Kandugaltur is the correct answer. यहाँ पर भारत में सबसे पहले मस्जिद का निर्माण हुआ था। अगला क्वेश्चन है सेवनटीन क्वेश्चन, सिंध नदी किस जिले से निकलती है? सिंध जिले किस जिले से निकलती है? ये ऑप्शन है आपके सामने, मुरैना, विदिशा, ग्वालियर या फिर इंदौर। ठीक है ना, ये Madhya Pradesh से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है क्योंकि Madhya Pradesh का एग्जाम है तो Madhya Pradesh से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है Vidisha. Vidisha is the correct answer. और विदिशा के ये कौन सी तहसील? सिरोंज। जो सिरोंज तहसील है वहां से सिंध नदी का उद्गम है। और ये सिंध नदी जो है ये बेतवा, बेतवा नदी आगे मिलती है इससे, और बेतवा नदी की ये सहायक नदी है। ठीक है ना, बेतवा नदी की ये सहायक नदी है ये, और ये अशोकनगर की सीमा बनाती है। जो अशोकनगर है, ठीक है ना, अशोकनगर जिला है Madhya Pradesh का, उसकी ये सीमा बनाती हुई जाती है एक तरफ से, और दूसरी तरफ से जो न, जो सीमा बनाती है वो बनाती है बेतवा नदी। इधर से जो है ये है, ये बन, बनाती है काली सिंध नदी। ठीक है ना, काली सिंध नदी इधर से बनाती है और इधर से बनाती है बेतवा। तो ये जाके सीधे की सीधे बेतवा से जाके मिल जाती है। तो ये पूरे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ये आपको याद रखना है। हो सकता है इस पर भी क्वेश्चन बने कि कौन सी नदी अशोकनगर की सीमा बनाती है। ऑप्शन में कोई भी पूछा सकता है, बेतवा भी पूछा पूछा जा सकता है और सिंध नदी के बारे में भी पूछा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन है 18, किस राज्य की राजधानी का अर्थ है ईंटों का किला? ठीक है ना, ये ऑप्शन है आपके सामने, असम, छत्तीसगढ़, अरुणाचल प्रदेश या फिर झारखंड। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है ये आपको बताना है, ठीक है ना। तो इसका जो सही उत्तर है वो है Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh is the correct answer. तो अरुणाचल प्रदेश की जो राजधानी है वो क्या है? वो है ईटानगर। ईटानगर, जो ईटानगर है वो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है, इसलिए इसका जो अर्थ है ईंटों का किला, ईंटों का किले के नाम से इसका अर्थ बनता है ईटानगर का। तो यह है अरुणाचल प्रदेश की राजधानी। तो this is the correct answer, Arunachal Pradesh.
आइए मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ Unacademy के बारे में। Unacademy के ऐप के थ्रू आप लाइव फ्री क्लासेस भी अटेंड कर सकते हैं और लाइव फ्री टेस्ट भी Unacademy के द्वारा आप आ, दे सकते हैं, ठीक है ना, लाइव टेस्ट। अच्छा, इसको आप शुरू कैसे कर सकते हैं? How to start the learning at Unacademy, उसके लिए आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा Unacademy लर्निंग ऐप, जो कि आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। Then उसके बाद में आपको लॉगिन करना पड़ेगा आपके ईमेल आईडी से या फ़ोन नंबर से। उसके बाद में आपको चूज़ करना पड़ेगा MPPSC Vyapam, जिससे कि आप Vyapam और MPPSC की जितनी भी जो भी एग्जाम्स होते हैं उन सभी की तैयारी आप Unacademy के द्वारा कर सकते हैं। और साथ ही साथ में आप एनरोल कर सकते हैं फ्री लाइव क्लास के लिए to get the notification to attend them, ठीक है ना। तो ये उसका पार्ट है जि, जिस तरीके से आप इसको कैसे स्टार्ट कर सकते हैं Unacademy के साथ में अपनी क्लासेस को। Unacademy में फ्री लाइव क्लासेस भी हैं और डेमो क्लासेस भी Unacademy आपको देता है और साथ ही साथ में फ्री लाइव टेस्ट भी देता है, जिसमें कि आप पूरी तरीके से लाइव टेस्ट लगा सकते हैं। फ्री लाइव टेस्ट क्लास जो Unacademy आपको प्रोवाइड करता है उसमें जो फीचर्स हैं वो इस तरीके से हैं कि आप क्वेश्चंस के जो भी आपको डाउट लगते हैं उनको आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस में यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं और साथ में आप वहाँ पे सबमिट कर दें तो आपके डाउट वहाँ पे at the same time clear होंगे। साथ ही साथ में आप attempt poll in the at live chat, live chat में आप अपने पोल्स को भी सबमिट कर सकते हैं। जो भी आपके क्वेश्चंस हैं उस क्वेश्चंस में आप ए बी सी डी इस तरीके से लगा के अपने पोल सबमिट कर सकते हैं। और साथ ही साथ में आपको एक फीचर ये भी है कि आप वहाँ से पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके जो फीचर्स हैं उसमें every test is followed by the score card and review of performance with the solutions. तो उस तरीके से आप फॉलो करेंगे और उसकी परफॉर्मेंस और सॉल्यूशंस आपको मिलेंगे। साथ ही साथ में every test has paper analysis session by top educators with the live free classes. जो टॉप एजुकेटर्स हैं वो आपको पूरे का पूरा पेपर का एनालिसिस भी देंगे। साथ ही साथ में मैं इसमें आपके मॉक टेस्ट की भी फैसिलिटी है, जिसमें कि आप MPPSC, MP police constable, MPSI और MP Jail Prahari के भी आप मॉक टेस्ट ला सकते हैं। इसमें आप डेली टेस्ट भी दे सकते हैं, जिसमें कि आपके 20 क्वेश्चंस होंगे जिनको कि सॉल्व इन 30 मिनट्स, 30 मिनट्स में आपको सॉल्व करना पड़ेगा, जो कि आपके लिए एक अलग तरीके का प्रैक्टिस टेस्ट भी प्रोवाइड कराता है अपना Unacademy. Unacademy में दो फीचर्स हैं, एक तो फ्री क्लासेस पर क्लासेस हैं और दूसरा है प्लस क्लासेस। तो इन दोनों में जो डिफरेंस है वो क्या है आप देख सकते हैं। अगर प्लस, प्लस क्लासेस वाला आप इसमें सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसके डिफरेंसेस क्या हैं और फ्री क्लासेस में क्या है। फ्री क्लासेस में सिर्फ लिमिटेड सिलेबस कवर रहेगा, लेकिन प्लस क्लासेस में आपका कंप्लीट सिलेबस कवर रहेगा। ओकेजनल प्रैक्टिस सेट रहेंगे यहाँ फ्री क्लासेस में, यहाँ पे अनलिमिटेड प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड होंगे। ओकेजनल पीडीएफ और नोट्स मिलेंगे, यहाँ पे अनलिमिटेड पीडीएफ और नोट्स आपको प्रोवाइड होंगे। इसी तरीके से यहाँ पर ही आपको जो फ्री क्लासेस है उसमें लिमिटेड डाउट्स के सॉल्यूशंस मिलेंगे, लेकिन अगर आप प्लस क्लास सब्सक्रिप्शन लेंगे तो यहाँ पे जितने भी आपके डाउट्स हैं वो यहाँ पे सॉल्व होंगे, जो कि वहाँ के जो टॉप एडुकेटर्स होंगे वो आपको पूरा का पूरा सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराएंगे। साथ ही साथ अभी साथ में ही इन्होंने चालू किया है Unacademy का वर्चस्व नाम से जो current affairs है। Current affairs के लिए आपको अर्धमासिक समसामयिक पत्रिका, ठीक है ना, अक्टूबर भाग एक अक्टूबर 2020 का वो आपको यहाँ पे उपलब्ध होगा, ठीक है ना। ये प्लस सब्सक्रिप्शन में ही उपलब्ध होगा। और साथ ही साथ में आपको Unacademy प्रस्तुत करता है फ्री ये प्रैक्टिस क्वेश्चन सीरीज, ठीक है ना, जिसमें कि आप प्रैक्टिस करेंगे और आपकी तैयारी के लिए इसमें हजारों प्रश्नों का ये पूरा बैंक उपलब्ध होता है, जिसमें कि आप पूरे के पूरे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन ये आपको प्लस सब्सक्रिप्शन में ही, ठीक है ना, प्लस सब्सक्रिप्शन में ही ये मौजूद होगा ये सारे फीचर्स। Unacademy के जो बैचेज हैं वो कब से चालू हो रहे हैं, जैसे कि सेकेंड अक्टूबर से ये चालू हो चुके हैं, सेकेंड अक्टूबर, सेवन्थ अक्टूबर, टेंथ अक्टूबर, ठीक है ना, ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर, थर्टीथ अक्टूबर। तो ये सारे के सारे आपके कोर्सेज हैं जो कि आपके लगातार स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। नवंबर में मैं कोर्सेज चालू होंगे, थर्ड नवंबर से एम पी एस आई का बैच चालू होगा, इसी तरीके से MPPSC के बैच चालू होंगे। तो लगातार ये बैचेस चालू हो रहे हैं, आप इन सभी बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन के अकॉर्डिंग, और साथ में फ्री भी है, तो आपको जो आपको सूट लगता है उस तरीके से आप उसकी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये है पूरा का पूरा admission fees for plus subscriptions के लिए। आपको जो ज्वाइन करना है M P B, M P P S C Vyapam के ये पूरे सब्सक्रिप्शन की लिस्ट है। आपका first month, three month, six month, twelve month और ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए ये पूरा का पूरा आपके पास में फीस स्ट्रक्चर नीचे मौजूद है। तो इसमें आप अगर आपको अप्लाई करना है, अगर इसमें कोड अप्लाई करेंगे then you will get the ten percent off of the admission fees. तो इसका जो कोड है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप उस कोड को डालेंगे यहाँ पे, तो जो भी आपका कोर्सेज आप चूज़ करेंगे उसमें आपको टेन परसेंट का एडमिशन में डिस्काउंट मिलेगा।
अगला जो क्वेश्चन है वो है भारत के सुप्रीम कोर्ट का गठन हुआ था, कब हुआ था? ठीक है ना, ऑप्शन है आपके सामने 1950 के संसद अधिनियम के माध्यम से, ठीक है ना, और सेकंड ऑप्शन है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1935 के अंतर्गत, थर्ड ऑप्शन है भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत, या फिर चौथा भारतीय संविधान के द्वारा। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है भारतीय संविधान के द्वारा, ठीक है ना, भारत का सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया था। और इसका जो एस्टेब्लिशमेंट था वो कब हुआ था? ये हुआ था 26 जनवरी 1950 को ये इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, ठीक है ना, 1950 को, 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान के द्वारा सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया था, ठीक है। और इसी समय संविधान भी लागू हुआ था, ये भी आपको जानकारी रहनी चाहिए। और ये भारतीय जो सुप्रीम कोर्ट है ये भारतीय संविधान के आर्टिकल 124 से लेके आर्टिकल 147 के अं-, अंदर जो भी इसमें अधिकार दिए गए हैं उस अधिकार के द्वारा ही सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया था। तो आर्टिकल, आर्टिकल 124 से लेके आर्टिकल 147 तक, तो ये इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 124 से लेके 147 तक के अकॉर्डिंगली भारतीय सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है बीसवां क्वेश्चन और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, कौन सी नदी घाटी पर बंजर नदी बंजार, ठीक है ना, बंजार नदी परियोजना स्थित है? गंगा, चंबल, नर्मदा या फिर यमुना। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो क्या है, क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है Narmada. Narmada is the correct answer. Narmada घाटी पर ही बंजार नदी परियोजना स्थित है और ये बंजार जो नदी है ये नर्मदा की सहायक नदी है, नर्मदा की सहायक नदी है, उस पर ये परियोजना संचालित की जा रही है और ये Madhya Pradesh की परियोजना है बंजार नदी पर, ठीक है ना। तो ये सारे 20 क्वेश्चन थे जो कि कांस्टेबल और जेल प्रहरी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको क्वेश्चंस कैसे लगे कमेंट करके मुझे बताएं, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना ना भूलें और जितने भी विद्यार्थी मेरे इस चैनल Study Concept को देख रहे हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि ऊपर जो बेल आइकन, बेल आइकन दिया होगा उसको आपको क्लिक करना है ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, तो सारे नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे। और साथ ही साथ में मेरे वीडियो को भी लाइक करना ना भूलें। तो सारे वीडियोज़ को लगातार देखते रहें प्लेलिस्ट से Study Concept के लिए। जब तक के लिए मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूँ, अगला वीडियो लेके फिर हाजिर होऊंगा। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।